Lockdown के चलते लोग घर में रहें, इसके लिए टीवी पर इन दिनों पुराने फेमस सीरियल फिर से चलाए जा रहे हैं। हाल ही में Doordarshan पर ramanand sagar के फेमस धारावाहिक ramayan का फिर से प्रसारण किया गया था। दर्शकों ने इस धारावाहिक को बहुत पसंद किया और उसी उत्साह के साथ इस सीरियल को ऑडियंस ने वैसे ही देखा जैसे इसके रिलीज होने पर देखा था। और तो और ramayan को दर्शकों ने इतना पसंद किया कि ramayan ने अपने नाम एक विश्व रिकॉर्ड कर लिया है। विश्व में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला धारावाहिक ramayan बन गया है। ramayan ने एक नया रिकॉर्ड बनाया है और ramayan को 7.7 करोड़ लोगों ने देखा है। ramayan खत्म होने के बाद Doordarshan पर उत्तरी ramayan दिखाई गई। 2 मई को इसका आखिरी एपिसोड प्रसारित किया गया, जिसे दर्शकों ने बहुत सराहा। ramayan खत्म हो गई, उत्तरी ramayan खत्म हो गई। अब ऑडियंस के सामने एक सवाल था कि इसके बाद क्या देखेंगे, तो फिक्र मत कीजिए, सरकार को आपकी आपसे ज़्यादा फिक्र है। Doordarshan पर ramayan के बाद ramanand sagar का ही फेमस धारावाहिक shree krishna प्रसारित किया जाने वाला है। ramanand sagar का धारावाहिक shree krishna 1993 में बनाया गया था, जिसे दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। और अब एक बार फिर ये सीरियल लोगों का मन लुभाने के लिए वापस से प्रसारित किया जा रहा है। इस शो का प्रसारण रात को 9 बजे किया जाएगा और दूसरे दिन रिपीट टेलीकास्ट सुबह 9 बजे वापस से आएगा। ramayan की तरह sri krishna में भी एक से बढ़कर एक कलाकारों ने काम किया और उनमें से ही एक हैं sarvadaman banerjee, जिन्होंने सीरियल में sri krishna का रोल निभाया था। सीरियल में युवा कृष्ण के रोल में स्वप्निल जोशी नजर आए थे। इसके पहले उत्तरी ramayan में भी स्वप्निल जोशी को कुश का किरदार निभाते देखा गया था। ramanand sagar की ramayan की तरह ही कृष्ण की गिनती भी फेमस सीरियलों में होती है। ramayan और महाभारत की तरह इस सीरियल ने भी लोगों का बहुत दिल जीता था। Doordarshan पर उसका Retelecast किया जा रहा है। अब ये सीरियल दर्शकों को कितना लुभाता है और क्या ramayan की तरह ही एक विश्व रिकॉर्ड बनाता है, ये तो इस सीरियल के टेलीकास्ट के बाद ही पता पड़ेगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.